Hello dosto, आज के इस video में मैं आप लोग को बताऊंगा कि आप अपने गूगल की सर्च हिस्ट्री को कैसे डिलीट कर सकते हैं। दोस्तों, हम गूगल पर जो भी चीज़ें सर्च करते हैं वो सभी चीज़ें गूगल में सेव हो जाती हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं अपने मोबाइल में गूगल ऐप को ओपन करके दिखाऊं और यहाँ पर जैसे ही मैं सर्च पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर मैंने पहले जो भी चीज़ें सर्च की हुई हैं वो सभी मुझे यहाँ पर दिखाई देती हैं। उसी तरह से दोस्तों, अगर आपके मोबाइल में इस तरह से यहाँ पर होम स्क्रीन पर गूगल सर्च का बटन है, उस पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपने गूगल में जो भी चीज़ें सर्च की हैं वो सभी यहाँ पर आपको दिखाई देती हैं। तो अगर आप अपने गूगल से ये वाली जो सर्च हिस्ट्री है इसको आप परमानेंटली डिलीट करना चाहते हैं तो वो आप कैसे कर सकते हैं, आज के इस video में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, गूगल की सर्च हिस्ट्री को डिलीट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में जो गूगल की ऐप होती है इस ऐप को आपको ओपन कर लेना है। अगर दोस्तों आपके मोबाइल में होम स्क्रीन पर यहाँ पर गूगल का सर्च बटन है तो आपको इस सर्च बटन पर यहाँ पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद ऊपर आपको जो जी लिखा हुआ मिल रहा है उस जी पर आपको क्लिक कर देना है। तो ये जो गूगल की ऐप है वो इस तरह से ओपन हो जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पर आपको ऊपर अपनी प्रोफाइल वाले आइकन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक एरो का बटन मिलेगा, तो आपको इस एरो बटन पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको उस गूगल आईडी को सिलेक्ट कर लेना है जिस गूगल आईडी की आप हिस्ट्री को डिलीट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर से मैं इस वाली आईडी की google history को डिलीट करना चाहता हूँ तो मैंने ये सिलेक्ट कर ली है। उसके बाद में यहाँ पर से आपको एक ऑप्शन मिलेगा सर्च हिस्ट्री, तो आपको इस सर्च हिस्ट्री वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर से देख सकते हैं आपने गूगल में जो भी चीज़ें सर्च की होंगी वो सभी आपको यहाँ पर से दिखाई देंगी। यहाँ पर कौन सी डेट में क्या आपने सर्च किया है वो सभी आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो इनको डिलीट करने के लिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पर डिलीट, तो आपको इस डिलीट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर अगर आप आज जो आपने सर्च किया है उसको डिलीट करना चाहते हैं तो आपको डिलीट टुडे पर क्लिक करना है। अगर आप यहाँ पर से डेट सिलेक्ट करना चाहते हैं कि आप कौन से डेट से कौन सी डेट तक की डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको ये वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है। और अगर आप सारी google history को डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट ऑल टाइम पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको डिलीट ऑल टाइम पर मैं क्लिक कर देता हूँ और क्लिक करने के बाद यहाँ पर से आप देख सकते हैं इमेज सर्च डिलीट करना है या सर्च हिस्ट्री सभी डिलीट करनी है वो भी आप यहाँ पर से सिलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर मैं सिलेक्ट ऑल कर लिया है। उसके बाद में यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद फिर से आपको यहाँ पर से डिलीट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप डिलीट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर से आपकी जो google history है वो सभी यहाँ से डिलीट हो चुकी है। यहाँ पर ओके पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर से वो सभी हिस्ट्री जो है वो डिलीट हो चुकी है। अब यहाँ पर अगर हम इस सर्च पर टैप करते हैं तो यहाँ पर से आप देख सकते हैं जो भी हमने पहले सर्च किया हुआ था वो सब कुछ यहाँ से डिलीट हो चुका है। और यहाँ पर मैं गूगल वाली ऐप पर भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर सर्च पर क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ से सब कुछ जो है पूरी हिस्ट्री यहाँ से डिलीट हो चुकी है। तो इस तरह से दोस्तों आप अपने गूगल की सर्च हिस्ट्री को डिलीट कर सकते हैं। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।